जैसरी राम मैं देवन गुरुजी आज आपको बताऊंगा धन्तेरस के विषय में कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रेयोदसी तिथी को धन्तेरस मनाये जाता है और इस बार की धन्तेरस को लेकर लोगों में भ्रम की इस्थिती बनी हुई है कि आखिर दस नवंबर या फिर ग्यारा नवंबर को धन्तेरस पड़ेगी तो हम आपको बता दें कि यह सुब्धिती दस नवंबर दिन सुक्रवाल को पर रही है इस दिन कुवेर देव और मातालचमी की पूजा का विधान है इसके अलावा धन्तेरस के दिन खरीदारी का भी खास महत्व है इस दिन सभी को सोना चांदी बरतन आदी की खरीदारी करनी चाहिए इस दिन खरीदारी करने से आए में विर्धी होती है लेकिन आज का मुख्य प्रश्णिय हमारा सब का बनता है कि धन्तेरस की सही तिथी और पूजा मुहूर्त क्या है तो इस बार की त्रेवदसी की तिथी 10 नवंबर के सुरू हो रही है इसलिए धन्तेरस की सुरुवाद 10 नवंबर 2013 को दोपहर 12 बच कर 35 मिनट से सुरू हो रही है जो दूसरे दिन यानी 11 नवंबर को दोपहर 1 बच कर 56 तक रहेगी धंतेरस के दिन माता लक्षमी और भगवान कुबेर की पूजा की जाती है भगवान कुबेर का पूजन का सबसे उत्तम काल प्रदोस काल माना जाता है इसलिए इस बार की पूजा 10 नवंबर को संध्याकाल में 5 बचकर 30 मिनट से सुरू हो जाएगी जिसका अंतिम महूरत रात 8 बचकर 7 मिनट होगा इस प्रकार 10 नवंबर को ही पूण धंतेरस मानी जाएगी क्योंकि प्रदोस काल 11 नवंबर को है ही नहीं ऐसे में कर जो भी बस्तुवें लाई गई हैं बस्तुवों की पूजा उत्तम महूरत प्रदोस काल में नहीं हो पाएगी